जो है कुछ थीम्स का यूज़ करते हैं तो आप यहाँ से थीम्स को भी इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है? आपको यहाँ पर बहुत सारी फ्री थीम्स भी दिख जाएँगी। तो सिंपली आपको फ्री थीम्स को कुछ नहीं करना, आपको सिंपली यहाँ पर आ जाना है। यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ एक लेफ्ट हैंड साइड कॉर्नर पर आपको एक थीम्स का सेक्शन दिखेगा, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आप थीम्स के ऊपर आ जाओगे। अब यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपली यहाँ से कोई भी आप अपने हिसाब से जो भी आपको थीम अच्छी लगे आप उसको डाल सकते हो, कोई भी एक फ्री थीम आप यहाँ से उठा लीजिए। तो आप देख सकते हो कि ये वाली थीम मेरे को अच्छी लग रही है और इस थीम को जो है मैं इंस्टॉल करने वाला हूँ। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो है कुछ पेड थीम्स मिल जाएंगी, कुछ फ्री थीम्स मिल जाएगी। तो आपको जो थीम यहाँ पर इंस्टॉल करना चाहते हो आप उसको इंस्टॉल कर सकते हो। सिंपली फिर आपको जो है इंस्टॉल ओवरले के ऊपर क्लिक करना है और आपकी जो थीम है वो इंस्टॉल हो जाएगी। तो देख सकते हो कि मेरी थीम यहाँ पर जो इंस्टॉल हो चुकी है। आपको सिंपली कुछ नहीं करना है कि यहाँ पर आपको शो होगा कि ये फ्री थीम है, तो आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है यहाँ पर और इसको जो है आपको डिलीट कर देना है, ठीक है। अब ये यहाँ से हमने डिलीट कर दिया है और अब जो हमारी थीम है वो यहाँ पर शो होनी शुरू हो गई है। तो आप इसके अंदर अगर कुछ भी चेंजेस करना चाहते हो तो आप चेंजेस कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर योर नेम लिखा रहा है, आप इसको चेंज करना चाहते हो तो आप सिंपली इसके ऊपर क्लिक करो और फिर आप नीचे जाके इस पर डबल टैप करो और यहाँ पर जो आप इसको जो है चेंज करके कुछ भी लिख सकते हो, आपको जो भी लिखना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं मॉड एक्स गेमिंग लिख देता हूँ इसकी जगह, ठीक है। तो मैंने इसकी जगह अगर मॉड एक्स गेमिंग लिख दिया, मैंने सीधा डन दबा दिया, तो देख सकते हो यहाँ पर मॉड एक्स गेमिंग लिखा आ चुका है। या फिर अगर आप कुछ भी चेंज करना चाहते हो, आप अपने यूट्यूब की यूआरएल डालना चाहते हो, कुछ भी डालना चाहते हो, यहाँ से शेड्यूल आप लिखना चाहते हो कि आप कब कब स्ट्रीम करते हो, तो आप वो सब चीज़ें यहाँ से कर सकते हो। स्ट्रीम एंड करना चाहते हो तो आप यहाँ से सीन्स को चेंज कर सकते हो, ठीक है। बहुत ज़्यादा सिंपल है, कुछ भी नहीं है, बहुत ज़्यादा सिंपल है गाइस। और इसके अंदर जो है आप आराम से सीन्स को चेंज कर सकते हो। और अगर आपके पास डुअल मॉनिटर सेटअप है कि आप एक एक स्ट्रीम के ऊपर, आप एक मॉनिटर के ऊपर स्ट्रीम कर रहे हो और एक मॉनिटर के ऊपर अपनी स्ट्रीम को हैंडल कर रहे हो, फिर तो भाई बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, आपके लिए और भी ज़्यादा आसान हो जाएगी ये चीज़।
I have a sports car. I don't have any time for you, lame boy.
I smile at everyone.